अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में लगातार उठापटक का दौर जारी है। पिछले कुछ वक्त से कच्चे तेल में गिरावट के बाद आज उसकी कीमतों में बढ़ोतरी दर्ज की गई है। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यह उठता है कि क्या इसका असर आज के पेट्रोल और डीजल की कीमतों पर पड़ा है। हर दिन सुबह देश की प्रमुख सरकारी तेल कंपनियाँ भारत पेट्रोलियम, इंडियन ऑयल और हिंदुस्तान पेट्रोलियम देश भर में पेट्रोल और डीजल की ताज़ा कीमतें जारी करती हैं। खास बात यह है कि आज भी देश के चार प्रमुख महानगरों में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में किसी तरह का कोई बदलाव नहीं देखा गया है। दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता में पेट्रोल और डीजल अपने पुराने रेट पर बने हुए हैं। बता दें, हाल ही में तेल का उत्पादन करने वाले ओपेक देशों के ग्रुप ने तेल के उत्पादन में कमी करने का फैसला किया था। इसके बाद से तेल की कीमतों में लगातार तेजी देखने को मिल रही थी, लेकिन इसके बाद फिर कीमतों में कुछ राहत देखने को भी मिली। चलिए जानते हैं देश के चार प्रमुख महानगरों में पेट्रोल और डीजल की ताज़ा कीमतें क्या हैं। देश की राजधानी दिल्ली में एक लीटर पेट्रोल की कीमत छियानवे पॉइंट बहत्तर पैसे और डीजल की कीमत नवासी पॉइंट बासठ पैसे प्रति लीटर बना हुआ है। वहीं बात करें आर्थिक राजधानी मुंबई की, तो मुंबई में एक लीटर पेट्रोल की कीमत एक सौ छः पॉइंट इकतीस पैसे जबकि डीजल की कीमत चौरानवे पॉइंट सत्ताईस पैसे प्रति लीटर है। चेन्नई में एक लीटर पेट्रोल की कीमत एक सौ दो पॉइंट तिरसठ पैसे और डीजल की कीमत चौरानवे पॉइंट चौबीस पैसे प्रति लीटर टिका हुआ है। वहीं कोलकाता में एक लीटर पेट्रोल की कीमत एक सौ छः पॉइंट तीन पैसे और डीजल की कीमत बानवे पॉइंट छिहत्तर पैसे स्थिर है। यानी कि आज भी पेट्रोल और डीजल की कीमतों में किसी तरह का कोई बदलाव नहीं देखा गया है। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।